वाराणसी और रायबरेली के लोगों के लिए दरअसल राहत भरी खबर है और ये खबर उन लोगों के लिए जो ऑक्सीजन की किल्लत से परेशान है। वाराणसी में फिर से oxygen express पहुंची। झारखंड के बोकारो से ये oxygen express पहुंची। यहाँ पर एक टैंकर को ऑफलोड किया गया। वहीं रायबरेली में जिलाधिकारी वैभव श्रीवास्तव की पहल पर शासन ने 3 मीट्रिक टन ऑक्सीजन यहां पर भेजा है। गंगागंज स्थित ऑक्सीजन प्लांट पर ऑक्सीजन के टैंकर पहुंच चुके हैं। ये राहत भरी उम्मीद की किरण दिख रही है आपको इन तस्वीरों में। वाराणसी में और रायबरेली में ये ऑक्सीजन पहुंची है, मानो सांसें पहुंची है।
और अब बात मऊ की, जहां पर सदर अस्पताल स्थित इमरजेंसी वार्ड में देर शाम कई मरीजों के ऑक्सीजन सिलेंडर खत्म हो गए, जिसके बीच मरीजों के तीमारदार ऑक्सीजन के लिए इधर उधर भटकने लगे। उन्होंने जब इमरजेंसी में मौजूद डॉक्टर से ऑक्सीजन के बारे में कहा तो डॉक्टर्स ने कहा कि आप डीएम से बात करिए। ऐसे में तीमारदार मरीजों को लेकर जाएं तो कहां जाएं, क्योंकि डीएम फोन उठाते नहीं, सीएमओ फोन उठाते नहीं, अस्पताल कहता है डीएम को फोन कर लीजिए, तो ये मुसीबत है।
डॉक्टर बी कुमार को फ़ोन किया, सीएमएस जो है वो कह रहे ऑक्सीजन ख़त्म हो गया है, कह रहे देखते हैं कुछ करते हैं, रखिए फ़ोन जल्दी रखिए, ऐसे करके बात कर रहे हैं।
कब से मरीज आपका भर्ती है?
मैम सुबह से आई हूँ, मेरे ख्याल से 11 10:30 से हूँ मैं यहाँ पे।
क्या आपके साथ क्या समस्या हो गई?
लंग इन्फेक्शन है 75%, ऑक्सीजन लेवल डाउन है, ऑक्सीजन जो इन्होंने दिया सिलेंडर बार बार रुक रहा है, वो ठीक कर रहा है फिर रुक जा रहा है। अब से ऑक्सीजन ख़त्म हो गया उस सिलेंडर में, ऑक्सीजन है नहीं हॉस्पिटल में। कह रहे सीएमएस से बात करो, मैंने बात किया सीएमएस से और सीएमएस कुछ नहीं बता रहा।
तो क्या 2 घंटा हो गया है, 2 घंटे से हैं, कोई ट्रीटमेंट नहीं।
सवाल यह है कि क्या अभी अधिकारी कहेंगे कि ऑक्सीजन खत्म नहीं हुई है कहीं पर भी, ये सिर्फ अफवाहें हैं। आगे बढ़ते हैं। मेरठ में बीजेपी सांसद राजेंद्र अग्रवाल ने ऑक्सीजन की किल्लत को लेकर मुख्यमंत्री योगी को लेटर लिखा है। उन्होंने कहा है कि मेरठ में मरीजों को ऑक्सीजन मिलने में बड़ी दिक्कत हो रही है, जिसके कारण हॉस्पिटल भी मरीजों को भर्ती करने से कतरा रहे हैं। इसलिए मेरठ को ऑक्सीजन की आपूर्ति दी जाए, बढ़ाई जाए।
और चलिए अवध में क्या कुछ खास है वो आपको बताते हैं फटाफट अंदाज में।
चलिए शुरुआत करते हैं। प्रतापगढ़ में कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने यूपी सरकार पर निशाना साधा। कहा कि इस वक्त गंभीरता को पहचानना जरूरी है। ऑक्सीजन को लेकर यूपी सरकार पर उन्होंने निशाना साधा।
औरैया में पंचायत चुनाव के दौरान चूक देखने को मिली। यहां पर लोग वोटिंग के लिए लंबी कतारों में दिखे, लेकिन इन लोगों में सोशल डिस्टेंसिंग का कोई पालन नहीं दिखा।
रायबरेली में कोविड अस्पताल का उद्घाटन हुआ, लेकिन इस दौरान अस्पताल में अधिकारियों और डॉक्टर्स ने सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई। उद्घाटन के दौरान आसपास ही लोग खड़े दिखे।
सुल्तानपुर में कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। यहां पर 24 घंटे में 540 कोरोना के नए केस सामने आए। यहां पर कुल संक्रमितों की संख्या 4251 हो गई है।
लखीमपुर खीरी में एक अनोखी पहल देखने को मिली। यहां पर अपने परिजन की मौत से परेशान परिवार के लोग ऑक्सीजन सिलेंडर बांट रहे हैं और ऑक्सीजन सिलेंडर पाकर अन्य बीमारों के परिजन भी खुश हैं।
प्रयागराज में फैजुल नाम का शख्स कोरोना के मुश्किल वक्त में गरीबों और दूसरे जरूरतमंदों को मुफ्त में शव वाहन मुहैया करा रहा है। साथ ही अनाथ लोगों की अर्थी को कंधा देकर उनका अंतिम संस्कार भी करा रहा है।
उन्नाव में बूथ के बाहर प्रचार सामग्री मिलने पर हंगामा हो गया। बताया जा रहा है कि पोलिंग बूथ के बाहर मतदाताओं को वोटर पर्ची के साथ एक बंद लिफाफा दिया जा रहा था और इसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई की।
अमेठी में पहले मतदान फिर कन्यादान वाली तस्वीर देखने को मिली। यहां पर शादी से चंद घंटे पहले एक युवती वोट डालने पहुंची। युवती अपने पिता के साथ पोलिंग बूथ पर वोटिंग करने गई थी।
फतेहपुर में पंचायत चुनाव में मतदाताओं के अंदर खासा उत्साह दिखा। यहां पर बुजुर्ग बड़ी संख्या में मतदान करने के लिए पहुंचे। कुछ अकेले आए तो वहीं कुछ लोग अपने परिजनों के साथ में पहुंचे।
अयोध्या में बेखौफ बदमाशों ने गश्त पर निकले सिपाही को रोका और गोली मार दी। गोली लगने के बाद से युवक की हालत गंभीर है। उसे इलाज के लिए लखनऊ मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया है।
सीतापुर में प्रेम संबंधों के चलते एक महिला ने अपने प्रेमी को मौत के घाट उतार दिया और महिला ने अपने प्रेमी की धारदार हथियार से गला रेत कर हत्या कर दी। आपसी विवाद में इस वारदात को अंजाम दिया गया।
अम्बेडकर नगर में पुलिस ने चर्चित ज्योति हत्याकांड का खुलासा किया। पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी घटना के बारे में बताया। फिलहाल पुलिस ने घटना के आरोपी के पास से हथियार बरामद कर लिए और उसे जेल भेजा गया है।
तो अवध सुपरफास्ट आपने देखा और अब आगे बढ़ते हैं और अब खबर गाजीपुर से। गाजीपुर में डीएम ने जिला अस्पताल स्थित COVID-19 वार्ड का निरीक्षण किया और कमियां मिलने पर तत्काल मुख्य चिकित्सा अधिकारी को उसे पूरा करने के निर्देश दिए। निरीक्षण के बाद डीएम ने बताया कि जिले में इस समय करीब 13 अस्पताल, जिसमें 950 बेड का L2 hospital बना दिया गया है और सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है।
को लेकर बहुत सारे रूमर्स जनपद में क्रिएट किए जा रहे हैं कि ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन की कमी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे जनपद में जितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता है प्रतिदिन उतनी ऑक्सीजन इस समय तक मिल रही है।
ये बड़ी अजीब स्थिति है कि हर जगह से यही कहा जा रहा है कि ऑक्सीजन को लेकर अफवाहें फैलाई जा रही हैं। तो सवाल उठता है कि जो परेशान लोग हैं जिनकी तस्वीर आ रही है, आखिर क्या वो बेवजह हंगामा कर रहे हैं। और अब खबर बहराइच की, जहां पर ऑक्सीजन की कमी हो रही है, यहां भी वही कहा जाएगा कि अफवाह है, लेकिन ये सच है। लगातार मौत से परेशान आम आदमी अस्पताल प्रशासन से मदद की गुहार लगा रहा है। शहर के 6-7 युवकों ने आपस में चंदा करके 16 लाख रुपए की मशीन जिला अस्पताल को दान दी। हरियाणा से आई ये ऑक्सीजन मशीन प्रति मिनट में 45 लीटर ऑक्सीजन तैयार करने की क्षमता रखती है।
सब लोगों ने मिल के जो है प्रयास किया और उसको जो है 5-6 दिन के अंदर मैनेज करके और ला के यहाँ उसको इंस्टॉल करवा दिया। आज इंस्टॉल हो रही है, अभी 1 घंटे के बाद ये इससे ऑक्सीजन का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा और लोगों तक पहुँच।
ईश्वर करे ये सब कुछ सही रहे और लोगों की मदद हो जाए, बस यही मंशा है सबकी।
कहाँ से ये मशीन लाए हैं और कितना आप लोगों ने इसमें जो है योगदान दिया, क्या?
ये गुड़गांव से मशीन आई है और इसमें 16 लाख रुपए का जो है मशीन ली है। ये पर मिनट 45 लीटर गैस को जो है
प्रोडक्शन करेगी।
प्रोडक्शन करेगी और 24 आवर में 64,800 लीटर गैस को प्रोड्यूस करेगी।
तो हालात ऐसे रहे तो कहीं ना कहीं युवाओं को ऐसे ही आगे आना होगा और ऐसे ऑक्सीजन सिलेंडर या इस तरह की मशीनें देनी होंगी।
बिल्कुल, जब महामारी आती है तो सबको साथ बढ़ना पड़ता है, अच्छी पहल है। और अब बुंदेलखंड की खबरों का रुख करते हैं फटाफट अंदाज।
चलिए शुरुआत करते हैं। महोबा के जिला अस्पताल में भर्ती एक कोरोना मरीज के इलाज के अभाव में मौत हो गई और उसके बाद परिजनों का गुस्सा फूट पड़ा। उन्होंने वार्ड बॉय की बेरहमी से पिटाई की। इलाज में लापरवाही का आरोप परिजन लगा रहे हैं।
बांदा कमिश्नर दिनेश सिंह और डीएम ने जिला अस्पताल और मेडिकल कॉलेज का निरीक्षण किया। इस दौरान कमिश्नर ने कहा कि COVID-19 से पीड़ित मरीजों को कोई समस्या नहीं होगी, परिस्थितियों पर प्रशासन पूरी नजर रख रहा है।
हमीरपुर के गलिया गांव में बुजुर्ग की बूथ के अंदर वोट डालने के दौरान हालत बिगड़ गई, जिसके बाद मौके पर पहुंचे परिजनों ने उन्हें राट सीएचसी में भर्ती करवाया, जहां पर डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया।
जालौन में पंचायत चुनाव के दौरान एक शख्स फर्जी वोट डालते हुए पकड़ा गया। पीठासीन अधिकारी ने फर्जी मतदाता को फर्जी वोट डालते हुए पकड़ा। इसके बाद इसे पुलिस को सौंपा गया।
ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा 2 दिनों के दौरे पर मथुरा पहुंचे। यहां पर कलेक्ट्रेट सभागार में उन्होंने बढ़ते कोरोना संक्रमण को लेकर अधिकारी, एसएसपी और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की।
आगरा में एम्बुलेंस न मिलने पर रिक्शे पर ही मरीजों को तीमारदार ले जा रहे हैं और इसी का वीडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इसके बाद यहां की स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल खड़े हो गए हैं।
मुजफ्फरनगर में मेडिकल कॉलेज में हंगामा हो गया। यहां पर एक मृतक के परिजनों ने बवाल किया। उनका आरोप है कि युवक के मर जाने की जानकारी उन्हें 2 दिन के बाद दी गई है। हंगामे को देखते हुए पुलिस भी मौके पर पहुंची।
अलीगढ़ में वीकली लॉकडाउन के बाद हाल बदले नजर आए। यहां पर महावीरगंज बाजार में देर शाम खरीदारी के लिए भीड़ निकली। भीड़ में किसी के अंदर कोरोना का कोई खौफ नहीं दिखाई दिया।
हाथरस में एसडीएम सदर ने शहर की अक्रूर मार्केट में गैस सप्लायर की दुकान में छापेमारी की। यहां पर नॉर्मल गैस सिलेंडर को ब्लैक मार्केट में 25,000 रुपए में देने की शिकायत उन्हें मिली थी।
गाजियाबाद में कोरोना का संक्रमण रुकने का नाम नहीं ले रहा। यहां 24 घंटे में 370 कोरोना के नए मरीज आए हैं और यहां 24 घंटे में 2 कोरोना मरीजों की मौत हुई। वहीं अब एक्टिव केसों की संख्या 5585 हो गई है।
एटा में पंचायत चुनाव के बाद एकदम से कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ रही है। 24 घंटे में 377 कोरोना के नए मरीज सामने आए। अब यहां पर कोरोना के कुल मरीजों की संख्या 5283 पहुंच गई।
फिरोजाबाद में पंचायत चुनाव में बवाल देखने को मिला। यहां पर मतपेटी को लूटकर कुछ लोगों ने तालाब में फेंक दिया, जिसके बाद मौके पर पुलिस पहुंची। फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में लग गई है।
कासगंज में पंचायत चुनाव में वोटर्स को ढो रहे जो है बिना परमिशन के 2 गाड़ियों को पुलिस ने हिरासत में लिया और ये गाड़ियां जो सीज की गई वो बीडीसी प्रत्याशी की थी। फिलहाल पुलिस मामले में कानूनी कार्रवाई कर रही है।
मेरठ में कोयला व्यापारी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना को उस समय अंजाम दिया गया जब कोयला व्यापारी अपने बेटे के साथ ऑफिस में बैठे हुए थे। हत्या की सूचना मिलते ही पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया।
बागपत में कुछ लोग एक खेत में फसल काट रहे थे और इसकी शिकायत किसानों ने पुलिस को दी। शिकायत पर पुलिस प्रशासन ने खेतों में छापेमारी की और इस दौरान आरोपी थ्रेशर मशीन और ट्रैक्टर छोड़कर वहां से फरार हो गए।
ग्रेटर नोएडा में चोरों ने फौजी के घर को निशाना बनाया। चोरों ने घर में रखी लाखों रुपए की ज्वेलरी, नकदी और लाइसेंसी पिस्टल पर हाथ साफ कर दिया। पुलिस इन चोरों की तलाश में जुटी हुई है।
तो पश्चिमी यूपी की खबरें सुपरफास्ट अंदाज में आपने देखी और अब उत्तराखंड की खबरें आपको दिखाते हैं और बात करते हैं तीरथ कैबिनेट की बैठक की, जिसमें कई अहम फैसले लिए गए हैं। और बैठक में यह फैसला लिया गया कि प्रदेश में कोविड संक्रमण की रोकथाम के लिए 18 से 45 साल के लोगों को फ्री वैक्सीन लगाई जाएगी। साथ ही अब सार्वजनिक जगहों पर मास्क ना पहनने वालों पर लगाए जाने वाले जुर्माने की धनराशि में बढ़ोतरी करते हुए 500 700 कर दिया गया है, 500 और 700 कर दिया गया। बैठक में फैसला लिया गया है कि कोरोना कर्फ्यू के दौरान कामकाज प्रभावित ना हो, इसके लिए मजदूरों को भी आवाजाही में छूट होगी।
जो कई महत्वपूर्ण निर्णय कोविड के संबंध में सरकार ने लिए हैं, जिसमें सार्वजनिक स्थलों पर जो मास्क न पहनने पर सार्वजनिक स्थलों, संस्थानों और परिसरों में जो 500 रुपया, 200 रुपये, 500 रुपये, 1000 रुपये का दंड का प्राविधान था, उसको बढ़ा करके 500, 700 और 1000 रुपये करने का निर्णय सब कैबिनेट ने आज लिया। इसके साथ साथ COVID-19 महामारी के संक्रमण को दृष्टिगत रखते हुए कुंभ मेला द्वारा जो संचालित, जो हरिद्वार में हमारे आधार चिकित्सालय जो संचालित आधार चिकित्सालय और बाबा बर्फानी चिकित्सालय हैं और जो अन्य हैं, उनको 3 माह तक या कुंभ के दृष्टिगत बनाए गए थे, उनको 3 माह के लिए और बढ़ाने का निर्णय भी लिया गया है, ताकि और उनके लिए जो स्टाफ था उसको भी 3 महीने की और अतिरिक्त एक्सटेंशन देने का निर्णय कैबिनेट के द्वारा लिया गया।
और अब बात राज्यसभा सांसद अनिल बलूनी की, जिन्होंने उत्तरकाशी और पौड़ी के मुख्य चिकित्सा अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की और इस दौरान आईसीयू के वर्तमान में संचालन में आने वाले समय में विस्तार की गुंजाइश को लेकर चर्चा हुई। साथ ही कोरोना काल में मेडिकल सेवाओं को कोरोना के अनुरूप ढालने पर भी विचार विमर्श किया गया। तो कोरोना को लेकर
आज जो हम मेरा आप दोनों लोगों से सीएमओ पौड़ी गढ़वाल और सीएमओ उत्तरकाशी से जो बातचीत करने का कारण है कि जो दोनों जगह पर मेरे सांसद निधि से आईसीयू बनाए गए थे, वह मैं जानना चाहता हूं कि वे आईसीयू कैसा काम कर रहे हैं, उस आईसीयू से कितना लोगों को लाभ हो रहा है।
की डिमांड है। ये जो आपने जो कर दो मैं वो सर चल रहा है और उसमें 2 बेड और डाल के उसको 6 बेडेड एट प्रेजेंट वो उसको चलाया जा रहा है सर।
रहे हैं और मैं आपको धन्यवाद ज्ञापित करता हूं इस बात के लिए कि आपने जो 4 बेड का आईसीयू हमको दिया, उसमें हमने बहुत लोगों।
उत्तराखंड में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। ऐसे में संक्रमण की चेन तोड़ना सबसे बड़ी चुनौती है। स्वास्थ्य सचिव अमित नेगी का कहना है कि जो नए प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं उसका उद्देश्य यही है कि बढ़ते हुए संक्रमण की चेन को रोका जाए, जिससे प्रदेश में जो लगातार केसेस आ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, उनमें कमी आए। रेमडेसिविर को लेकर स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है। साथ ही ऑक्सीजन को लेकर प्रदेश में किसी तरह का अभी क्राइसिस नहीं है।
मेरा तो मैसेज, जैसे हमने पहले भी कहा है, लगातार यही मैसेज है कि किसी प्रकार के पैनिक करने की आवश्यकता नहीं है। हमारे यहाँ पर सफिशिएंट ऑक्सीजन सप्लाई है, रेमडेसिविर की सप्लाई भी काफ़ी नॉर्मलाइज हो चुकी है, हमारे पास सफिशिएंट हमारे मेडिसिन किट भी है। होम आइसोलेशन का इनिशियली थोड़ा सा एक अप्सा, लेकिन आप देखें कल हमने करीब 2000 के आसपास किट्स देहरादून में बांटे हैं, तो वो सप्लाई भी आपकी बहुत जल्दी नॉर्मलाइज हो जाएगी। इसके साथ ही हम लोगों से अपील ये करेंगे कि जैसे आपको किसी प्रकार के सिम्टम्स आए, आप इमीडिएटली अपने जो नियरेस्ट हेल्थ फैसिलिटी है वहाँ पर अपना आप चेकअप करा लें। इसके साथ ही यदि आपको लग रहा है कि आपको कोई भी सिम्टम्स अगर आपके खराब हो रहे हैं तो तत्काल हमारे 104 नंबर जो हमने दिया है कंट्रोल रूम का, उस पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी देखिए, वैक्सीन की जो आपको आपके संज्ञान में होगा ही कि भारत सरकार के द्वारा अलग अलग कंपनीज को अधिकृत किया गया वैक्सीन सप्लाई के लिए। हमारे राज्य में मुख्यतः कोविशील्ड की सप्लाई हो रही थी एंड थोड़ा बहुत कोवैक्सीन की सप्लाई भी है। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो हमारी डिफरेंट जो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है, इनकी भी कैपेसिटी अभी सीमित है, ये लगातार प्रोडक्शन कर रही है। स्टेट गवर्नमेंट शीघ्र इनसे रिक्वेस्ट करेगी, रिक्वेस्ट के आधार पर हम प्रयास करेंगे कि मैक्सिमम वैक्सीन हम लोग अपने लोगों के लिए ले सकें, लेकिन ये फ्यूचर में ही हम लोग बता पाएंगे कितनी वैक्सीन हमें इन कंपनीज से मिल रही है।
और हल्द्वानी में कोरोना के कहर को देखते हुए एक हफ्ते का लॉकडाउन लगा दिया गया है। लॉकडाउन के बाद पुलिस की ओर से लगातार चेकिंग की जा रही है। जो भी अनावश्यक रूप से सड़क पर घूम रहा है उसके खिलाफ पुलिस कार्रवाई भी करती हुई नजर आ रही है। तो हल्द्वानी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर पुलिस लगातार चेकिंग कर रही है और कोरोना के बढ़ते संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए प्रयास जारी है।
लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए नैनीताल जिला प्रशासन ने एक हफ्ते का लॉकडाउन लगा दिया है और आज रात से इसकी शुरुआत हो चुकी है। मैं इस समय हल्द्वानी के तिकोना क्षेत्र में हूं और आप देख सकते हैं कि यहां पर पुलिस के द्वारा लगातार यहां पर चेकिंग की जा रही है। जो भी रात्रि में यहां पर जितने वाहन ला रहा है उसकी पुलिस प्रशासन लगातार चेकिंग कर रहा है। बहुत लोगों को यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर चालान भी करे हैं। लगातार जो लोग आ रहे हैं उनको बताया भी जा रहा है कि रात्रि कर्फ्यू भी लगा हुआ है और एक हफ्ते का लॉकडाउन भी लग चुका है, तो इसको लेके घर से नहीं निकलना है। यहाँ पर किस तरह से व्यवस्था बना रखी है पुलिस प्रशासन ने, उनसे बात करेंगे। यहाँ पर अधिकारी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, लॉकडाउन शुरू हो गया है, रात्रि लॉकडाउन भी लग चुका है, किस तरह से आप लोग इसको चला रहे हैं सर?
7 बजे के बाद कर्फ्यू लागू है और इसमें हम ये देख रहे हैं, जैसी गाइडलाइन है कि जो इनिशियल सर्विस है, जैसे कोई इमरजेंसी सेवाएं हैं, हॉस्पिटल हैं, जिसको हॉस्पिटल जा रहे हैं तो उनको हम जाने दे रहे हैं। और इसके अलावा ये भी आदेश प्राप्त हुए हैं कि जो मजदूर हैं वो घर जा रहे हों उनको छोड़ना है, जो बस, ट्रेन और एयर से आ रहे हैं उनको जाने देना है।
तो देख सकते हैं कि यहाँ पर पुलिस अधिकारी का साफ तौर पर कहना है कि जो अनावश्यक रूप से घूम रहे हैं उनके खिलाफ यहाँ पर कार्रवाई कर रहे हैं। और जिस तरह से नैनीताल जिले में कोविड पेशेंट्स की तादाद लगातार बढ़ी है, उसको देखते हुए ही एक हफ्ते का यहाँ पर लॉकडाउन लगा दिया है। अंकित शाह, ABP Ganga, Haldwani.
Haldwani में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इस बीच में अब हालात इतने खराब हो गए हैं कि खुद कोरोना की जांच रिपोर्ट लेने के लिए बड़ी भीड़ सीएमओ कार्यालय पहुंच रही है और इस दौरान रिपोर्ट लेने के चक्कर में सोशल डिस्टेंसिंग के धज्जियां उड़ाए जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी भी व्यवस्था बना पाने में नाकाम साबित हो रहे हैं और कई दिनों से रिपोर्ट न मिलने पर लोगों ने सीएमओ कार्यालय में अपनी नाराजगी जताई, जिसके बाद एसपी सिटी भी पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुंचे, जिन्होंने लोगों को समझा बुझाकर व्यवस्थाएं बनाई। लोगों का कहना है कि भारी भीड़ से बचने के लिए ऑनलाइन कोविड रिपोर्ट दी जानी चाहिए।
ऐसा है कि हमारे सरकार की तरफ से भी हम लोगों को आदेश मिले हैं कि जो अधिक से अधिक जो है सैंपलिंग कराई जाए और हमारा जो सैंपलिंग का वो है वो 2000 से 2500 per day sample per day का है।
तो इसमें जो हमारी जो गवर्नमेंट की जो लैब्स हैं, जैसे मेडिकल कॉलेज है और IVRI Mukteshwar है, यहाँ पे हमारी जो कैपेसिटी है 1000 टेस्ट पर डे की है और उसके बाद के जो टेस्ट है वो हम प्राइवेट लैब्स को देते हैं और उसमें भी जो प्राइवेट लैब्स हैं वो टाइम से हमको नहीं दे पा रही हैं। इसके लिए हमने शुरू में एक लैब को जो है ब्लैक लिस्ट भी किया था और इनका ये कहना है कि दिल्ली से हम सैंपल की टेस्टिंग करा के रिपोर्ट यहाँ पे भेजते हैं। तो हम कोशिश यही कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी टेस्ट की जो रिपोर्ट है वो पब्लिक तक आ जाए।
बिल्कुल, और उत्तराखंड की खबरों का अब रुख करते हैं।
उधम सिंह नगर का जिला अस्पताल कोरोना को दावत देता नजर आ रहा है। यहां पर कोविड अस्पताल के बायोमेडिकल वेस्टेज और जिला अस्पताल के कूड़े को अस्पताल के पास ही खुले में फेंका जा रहा है।
खटीमा में कर्फ्यू लगने की आशंका से बाजारों में जरूरी सामानों की खरीदारी करने के लिए भीड़ उमड़ी। भारी संख्या में लोगों के मार्केट में खरीदारी करने के दौरान कोविड के नियमों की धज्जियां उड़ी।
टिहरी के गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज में लगातार कोरोना के केसेस सामने आ रहे हैं। अब तक 117 स्टूडेंट्स कोरोना संक्रमण के शिकार भी मिले हैं। कोरोना पॉजिटिव स्टूडेंट्स को हॉस्टल में ही आइसोलेट किया गया है।
कोटद्वार में नगर निगम ने एक सप्ताह के लिए कोरोना कर्फ्यू लगाया है। यह कोरोना कर्फ्यू सोमवार शाम 7 बजे से 3 मई सुबह 5 बजे तक का है। यहां कर्फ्यू लगने के बाद शहर में सन्नाटा नजर आया।
पिथौरागढ़ में बाहर से आ रहे लोगों की कम टेस्टिंग के कारण जिला मुख्यालय में सीमा पर धमौड़ में जिला प्रशासन ने एक और जांच केंद्र खोल दिया है। यहां पर बाहर से आ रहे हर व्यक्ति की सैंपलिंग की जा रही है।
रामनगर में कोविड की दूसरी लहर ने पर्यटन कारोबारियों को फिर धराशायी कर दिया है। यहां के निजी मालिक, ड्राइवर और नेचर गाइड फिर से बेरोजगार हो गए हैं। बड़ा संकट आ गया।
अल्मोड़ा में जितेंद्र देवराड़ी हीरो के रूप में सामने आए हैं। रोज बिना थके वो काम कर रहे हैं। जितेंद्र कोरोना टेस्टिंग लैब में माइक्रोबायोलॉजिस्ट के पद पर तैनात हैं।
मसूरी में टैक्सी चालकों पर एक बार फिर रोजी रोटी का खतरा मंडराने लगा है। मसूरी टैक्सी कार एसोसिएशन में करीब 700 टैक्सी रजिस्टर्ड हैं, जिसके वर्तमान में पहिए पूरी तरह से जाम हो चुके हैं।
रुड़की में वन विभाग की तरफ से लगाए गए पिंजरों में गुलदार फंस गया, लेकिन थोड़ी देर बाद गुलदार पिंजरा तोड़कर फरार हो गया और इसके बाद लोगों में दहशत है।
कर्णप्रयाग के वाणगांव में स्थित लाटू देवता मंदिर के कपाट 6 महीने के लिए खोल दिए गए हैं। कपाट खोलने के दौरान उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज और थराली विधायक मुन्नी देवी शाह मौजूद रहे।